समंदर के पास भारत की सबसे सीक्रेट जगह, जिसे दुश्मन का सैटेलाइट भी देख नहीं पाएगा। नमस्कार, मैं हूं अनुराग मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके हैं एनबीटी ऑनलाइन का स्पेशल वीडियो। आज हम आपको भारत के एक ऐसे गुप्त बेस के बारे में बताएंगे जिसकी खासियत कमाल की है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले ये बात समझ लीजिए कि यहां जो भी बात बताई जाएगी सभी जानकारियां पब्लिक डोमेन में हैं। भारत के परमाणु हथियारों पर एक अमेरिकी रिपोर्ट आई है। अमेरिकी साइंटिस्ट फेडरेशन यानी एफएएस की जो रिपोर्ट आई है 2022 की, इसमें भारत के एक सुपर सीक्रेट बेस के बारे में बताया गया है। इसे विशाखापत्तनम से 70 किलोमीटर दूर रामबिल्ली नामक जगह पर तैयार किया जा रहा है। इसका नाम है INS Varsha. अमेरिकी रिपोर्ट का दावा है कि भारत परमाणु पनडुब्बियों के लिए बड़े पैमाने पर तैयारी कर रहा है। अगस्त 2022 में नेवी ने प्रोजेक्ट वर्षा से संबंधित कामकाज के लिए कुछ ईओआई भी जारी किया था। यह टेंडर की एक शुरुआती प्रक्रिया होती है। वैसे भारत के अंडरग्राउंड नेवल बेस के बारे में जानकारी सामने आना कोई आज की नई बात नहीं है। जब भारत के इस परमाणु पनडुब्बियों के बेस के बारे में पाकिस्तान को पता चला था तो वो सदमे में आ गया था। INS Varsha के तैयार होने से भारत की नौसेना क्षमताओं में जबरदस्त इजाफा होने वाला है। यह भी समझना महत्वपूर्ण है कि इसके लिए विशाखापत्तनम को ही क्यों चुना गया। आइए एक एक कर समझते हैं। आज से करीब आठ साल पहले की बात है। एनआईए ने देश को बताया कि प्रोजेक्ट वर्षा की जानकारी जुटाने के लिए पाकिस्तान ने जासूस लगा दिए थे। श्रीलंका में तैनात दो पाकिस्तानी खुफिया अधिकारियों ने दो जासूसों को प्रोजेक्ट वर्षा के बारे में जानकारी जुटाने का मिशन दिया था। एनआईए ने अपनी चार्जशीट में बताया था कि इन जासूसों से कहा गया था कि वे कोलंबो में भारतीय नेवी यानी भारतीय नौसेना और सेना के अधिकारियों से मेलजोल बढ़ाएं। इसके लिए स्मार्ट गर्ल और कैश की व्यवस्था करने की भी बात कही गई थी। हाल में आपने एक फिल्म भी देखी होगी जिसमें कोलंबो में भारतीय अधिकारी के इसी तरह के जाल में फंसने की कहानी दिखाई गई है। एक जासूस का नाम था थमीम अंसारी। उसे डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने वाले एक प्रोजेक्ट के तौर पर आगे किया गया था। कहा गया कि ये भारत की ताकत नाम से एक डॉक्यूमेंट्री बना रहा है। अंसारी से विशाखापत्तनम नेवल बेस के बारे में जानकारी जुटाने को कहा गया था। प्रोजेक्ट वर्षा पर नजर रखने के लिए उसे नेवल स्टेशन के पास ही रहने को कहा गया था। फिल्मी कहानी की तरह जासूसों को कहा गया था कि वे होटल, बार, सिनेमा हॉल जाएं और रईस की तरह पेश आएं। हालांकि दोनों पकड़ लिए गए। ऐसे में जानना और भी दिलचस्प हो जाता है कि भारत का ये प्रोजेक्ट INS Varsha क्या है और पाकिस्तान इतना बेचैन क्यों हो गया।
पहले ये जान लीजिए कि अंडरग्राउंड नेवल बेस कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। कोल्ड वॉर के समय इसकी काफी चर्चा हुई और काफी इस्तेमाल हो चुका है। सोवियत संघ ने ऐसे कई बेस बनाए थे जहां से पनडुब्बियों को संचालित किया जाता था। कुछ बेस पर जेम्स बॉन्ड की फिल्में भी बन चुकी हैं। सोवियत पतन के बाद कई बेसों को छोड़ दिया गया। हाल के वर्षों में ऐसी खबरें आईं कि चीन ने पूर्वी तट पर छह अंडरग्राउंड नेवल बेस बना लिए और वहां से वो सबमरीन संचालित करता है। भारत में बात करें तो पूर्वी नेवल कमांड का मुख्यालय विशाखापत्तनम में है। भारतीय नौसेना के 50 से ज्यादा शिप यहां से संचालित होते हैं। जमीन से घिरा नेचुरल हार्बर नेवल बेस के लिए एक बेहतरीन जगह होती है। हालांकि विशाखापत्तनम पोर्ट पर कंटेनर जहाजों के आने से ट्रैफिक ज्यादा रहता है। ऐसे में नए नेवल बेस की जरूरत महसूस की जा रही थी। अंडरग्राउंड बेस ऐसा होगा कि दुश्मन को भनक भी नहीं लगेगी। कैसे, समझिए। दरअसल नेवी में सबसे महत्वपूर्ण एसेट परमाणु पनडुब्बी होती है और इसके बारे में सारी जानकारियां गुप्त रखी जाती हैं, यानी टॉप सीक्रेट। सबसे ज्यादा खतरा दुश्मन के सैटेलाइट से होता है। सैटेलाइट के जरिए दुश्मन देश पोर्ट की मूवमेंट पर नजर रखते हैं। खास बात यह है कि परमाणु पनडुब्बी महीनों तक समंदर की गहराई में छिपी रह सकती है। ऐसे में समुद्र की 200 मीटर तक गहराई में छिपी पनडुब्बी का पता लगाना लगभग असंभव है। लेकिन जब ये पनडुब्बियां पोर्ट पर आती हैं तो दुश्मन आसानी से उसे देख सकता है। इससे परमाणु पनडुब्बी की गोपनीयता के बारे में जानकारी बाहर आ सकती है और सुरक्षा खतरे में पड़ सकती है। क्लास और पनडुब्बी की संख्या पता चलेगी तो दुश्मन भी अलर्ट हो जाएगा। युद्ध जैसी किसी स्थिति में कोई भी देश नहीं चाहेगा कि ऐसी जानकारियां सामने आएं। इसीलिए अंडरग्राउंड नेवल बेस की जरूरत महसूस हुई। आपके मन में शायद सवाल उठ रहा हो कि ये गुप्त बेस rambilli में ही क्यों बनाया गया। दरअसल तटीय गांव rambilli में कई अंडरग्राउंड चैम्बर मौजूद हैं। इससे सबमरीन सुरंग के अंदर से होते हुए आ और जा सकती है। जी हां, मतलब सबमरीन को समंदर के ऊपर आने की जरूरत नहीं होगी। दुश्मन की सैटेलाइटें उसकी झलक भी नहीं देख पाएंगी। इससे हमारी परमाणु पनडुब्बियों की सीक्रेसी, उनकी तैनाती के बारे में चीन या पाकिस्तान या किसी और मुल्क को भनक भी नहीं लगेगी। INS Varsha के पास रिपेयर और मेंटेनेंस की सुविधा होगी। क्रू मेंबर के लिए तमाम तरह की सुविधाएं इसमें होंगी। यह बेस इतना बड़ा होगा कि इसमें परमाणु पनडुब्बियां जैसे अरिहंत क्लास हुआ, एस फाइव और परमाणु अटैक पनडुब्बियों को सुरक्षित तरीके से रखा जा सकेगा। भारत के परमाणु शस्त्रागार तक दुश्मन की कभी पहुंच नहीं पाएगा और जवाबी हमले में उसे भारी नुकसान पहुंचाया जा सकेगा। rambilli में INS Varsha वाली जगह भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के एक कार्यालय के करीब है। इस सीक्रेट बेस के भीतर ही परमाणु रिएक्टरों का निर्माण और फिटिंग संभव होगी। INS Varsha में कम से कम 12 परमाणु पनडुब्बियां रखी जा सकेंगी। डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन भी यहां से ऑपरेट की जा सकेगी। यूं समझ लीजिए कि INS Varsha से भारत की ताकत बढ़ने वाली है। तभी तो कई साल से पाकिस्तान की बेचैनी बढ़ी हुई है।